हेलो दोस्तों, आपका मेरे चैनल मार्गदर्शन पे बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों, साफ सफाई तो हम लोग अपने घरों में रोज़ करते हैं और ये ज़रूरी भी है, पर कुछ साफ सफाई होती है ऐसी जो हम कुछ कुछ दिनों में करते हैं। तो फ्रेंड्स, साफ सफाई कई तरह की होती है। एक तो प्रतिदिन वाली होती है और एक साप्ताहिक होती है और दूसरी मासिक होती है। तो साफ सफाई हम सभी करना पसंद करते हैं, साफ सुथरे घर में रहना भी पसंद करते हैं और सफाई हमें सबसे अधिक पसंद भी होती है, यानी हम लेडीज़ को। तो क्यों न सफाई को कुछ ऐसे दिनों में की जाए जो सब की गई सफाई हमें बहुत अधिक लाभ दे। लाभ का मतलब यह है दोस्तों कि साफ सफाई अगर प्रतिदिन आप नहीं करते हैं तो ये हमारे शास्त्रों द्वारा माना गया है कि अगर आप गंदे घर में रहते हैं तो सबसे पहले तो माँ लक्ष्मी हमारा साथ छोड़ करके चली जाती हैं, क्योंकि वह स्वयं ही कही हैं कि मेरा निवास स्थान उसी घर में होता है जहाँ की औरतें नियम और धर्म का पालन करती हैं और प्रतिदिन सुबह तुलसी को जल देती हैं और शाम को दिया लगाती हैं। मैं उसी घर में निवास करती हूँ। तो दोस्तों, जिस घर की महिलाएं ऐसा कार्य करती हैं, यानी साफ सफाई करती हैं, उसके बाद तुलसी को जल देती हैं और दिया जलाती हैं, तो ऐसे घरों में माँ लक्ष्मी सदैव निवास करती हैं। तो ये तो बात हो गई कि हमें सफाई इसलिए करनी चाहिए कि माँ लक्ष्मी आती हैं। पर कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं दोस्तों जिनको हम अपनी लाइफ में बना करके अपने नौ ग्रहों को भी अपनी मुट्ठी में कर सकते हैं। तो क्यों ना हम सफाई कुछ ऐसे दिन पे करें जिससे हमारे बिगड़े हुए ग्रह भी हमारे अनुकूल हो जाएं। तो दोस्तों, एक ऐसा दिन है जिसे अपना करके आप अपने घर की साफ सफाई और क्लीनिंग उसी दिन करेंगे और आप देखेंगे कि आपके जीवन में चमत्कारिक बदलाव होगा। तो जैसे आप प्रतिदिन झाड़ू पोछा करते हैं, उसी तरह आप सप्ताह में भी सफाई कुछ न कुछ ज़रूर रखे होंगे, यानी साप्ताहिक सफाई भी आपके घर कुछ न कुछ ज़रूर होगी। वो चाहे आप जिस रूप में करते हो साप्ताहिक सफाई, पर होती ज़रूर है। तो दोस्तों, ये सफाई आपको करना है शनिवार के दिन। हाँ दोस्तों, अगर आपको घर के झाले निकालने हैं, घर से कबाड़ निकालना है, या आप अपने घर में टूटी हुई झाड़ू फेंकना है, या कोई वैसा पुराना कबाड़ा फेंकना है, तो इसके लिए आप शनिवार का दिन चुनें। और शनिवार के दिन ऐसा करने से आप विश्वास मानिए आपका भाग्य चमक उठेगा।
तो दोस्तों, इस सफाई का सीधा कनेक्शन हमारे ग्रहों से है और इस दिन सफाई करने से माँ लक्ष्मी भी हमसे खुश और संतुष्ट होती हैं। तो आगे से जब भी आप साफ सफाई करें, दिनों का बहुत अधिक ध्यान दें। जब भी आपको साफ सफाई करना हो, यानी आप हफ्ते में अपने घर की कुछ चीज़ों की डस्टिंग करती हैं, कुछ चीज़ों की सफाई करती हैं, तो उसके लिए आप शनिवार का दिन चुनें। शनिवार का दिन चुनने से आपकी जो घर में बरकत होनी बंद हो गई थी, विश्वास कीजिए, अगर आपने इस उपाय को लगातार तीन शनिवार कर लिया तो फिर आपके जीवन में चमत्कार होने से कोई रोक नहीं सकता। तो इस चीज़ को आप ज़रूर पालन कीजिए और देखिए कि आपका जीवन जो कर्जों से डूबता जा रहा है, वो कहाँ से कर्जे आपको चुकाना है, पर रास्ते कहाँ से भगवान खोलेगा वो आपको पता भी नहीं चलेगा। जो पैसा, जो व्यापार आपका डूबता हुआ चला जा रहा है, वो व्यापार आपका फिर से उन्नति की तरफ बढ़ने लगेगा। तो आपको बस इतना सा ध्यान देना है कि आपको बस दिन की, दिन का ध्यान रखना है, सफाई का दिन ध्यान रखना है। तो आप इन चीज़ों को अपने जीवन में ज़रूर पालन के लिए, जिसमें सबसे ज़रूरी है शनिवार के दिन आपको जाले हटाना। और जाले को इतनी अच्छी तरह से हटाइए कि आप अलमारी के पीछे, फर्नीचर के पीछे हर जगह ध्यान दीजिए, न कि ऐसी जगह से बस हटाइए जाले जहाँ पे किसी की नज़र जाती हो, बल्कि वहाँ से भी हटाइए जहाँ किसी की नज़र नहीं जाती हो। तो इन चीज़ों को आप ज़रूर पालन कीजिए। और अगर आप अपने बच्चों की शादी संबंधी समस्याओं से जूझ रहे हैं और अगर आपके बच्चे को या आपका रोज़गार नहीं मिल रहा है तो रोज़गार के कारक शनिदेव होते हैं और वो आपको ज़रूर कोई ना कोई रोज़गार ज़रूर देंगे। तो इन चीज़ों को ध्यान रखिए। और शनिवार के दिन की की गई साफ सफाई मात्र तीन शनिवार में आपको चमत्कारिक बदलाव देने का दावा करती है। तो आप इस उपाय को ज़रूर मानिए। दोस्तों, इस उपाय को करने से तीन शनिवार बाद आप मेरे चैनल पे आके ज़रूर कमेंट करेंगे, क्योंकि आपको ऐसा चमत्कार होने वाला है कि आपको महसूस हो जाएगा कि इस दिन की गई सफाई आपके भाग्य को बदलने में सक्षम है। तो इसलिए आप ध्यान दीजिए, आप जब भी साप्ताहिक सफाई कीजिए तो उस दिन आप शनिवार को ही चुनिए और इस दिन आप सफाई करके अपने भाग्य में जो भी ग्रहण लगा हुआ था आप उसे समाप्त कर सकते हैं। तो उम्मीद करती हूँ दोस्तों आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। तो मेरे चैनल पे इसी तरह की जानकारियाँ मिलती हैं और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो मेरे चैनल पे आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि मेरे साथ बने रहना आपके लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होगा। तो रखती हूँ दो, दोस्तों, धन्यवाद।